हेई फ्रेंड्स मेरा नाम है अंकिर जैन और आज हम बात करने वाले हैं एक लड़के की एक छोटा सा लड़का वो एक बार एक परसन के पास जाता है और कहता है कि मैं आपका जो आफिस है इसमें काम करना चाहता हूं तो उस बंदे उस लड़के की शकल देखके वो परसन बूलता है कि या तू लड़का तो बड़ा चोटा सा है चल ठीक है कोई बात नहीं तू ऑफिस का चोटा मोटा काम कर दी हो सेलरी कितनी लेगा तो वो कहता है कि सर मेरे को पच्छेस हजार रुपे चाहिए तो वो परसन जो उसको अपॉइंट करने वाला थो कहता है पच्छेस हजार यार क्या खास बात है तेरे में जो तू मुझे से पच्छेस यार रुपे माग रहा है तो वो कहता है कि सर मैं अपनी डूटी बताता हूं सबसे पहले में जो बेसिक डूटी रहेंगी वो रहेंगी कि आपके ऑफिस की साफ सफाई करना आपके ऑफिस के बेसिक सारे काम करना और उसके बाद आपकी कंपनी में अगर अकाउंटेंट नहीं आता है तो उसके अकाउंट सी भी मैं करना जानता हूं उसके बाद अगर आपका जेनरल मैनेजर या सीनियर मैनेजर नहीं आता है तो उनके काम भी मैं करूँगा, अगर आपका sales person नहीं आता है, तो मैं भी वो काम करूँगा, आपका procurement में अगर कोई person नहीं आता है, तो भी मैं काम करूँगा, उसके बाद आपके office का management भी मैं करूँगा, यानि आपके office के जितने भी काम होंगे, वो तो मैं करूँगा, लेकिन अगर आप office नहीं आते हैं तो भी जो आपकी duties होंगी वो भी मैं पूरी करूँगा बस salary मैं 25,000 रुपे लूँगा तो अब वो person थोड़ा सा confused होता है लेकिन उस person को अपनी duty पे रख लेता है और उसके बाद वो person उसको सच में बहुत अच्छे results देता है वो जो लड़का आता है वो उसक size पे मच जाईए उस person के अब हमें आपको एक चीज बताने वाला हूँ कि हुआ क्या जब हम forever के products को use करते हैं तो शुरुआत में आपको लगता है कि यह सच में यार यह product क्या करेगा इसका बहुत सारे लोग बोलते हैं आपका product महंगा है आपके product की कीमत बहुत जादा लग करते हैं ठीके फिर उसके बाद वो आपके accountant की duty भी पूरी करता है यानि आपकी body में किसी चीज की कमी या किसी कोई चीज access हो रही है तो वो उसको भी balance करने का काम करता है उसके बाद आपका journal manager या company का senior manager यानि उसके office जो आपका जो body है उसका पूरा management समालने का काम भी हमारा product करता है और उसके बाद जब आप अपनी duty पे नहीं होते यानि जब आप अपनी body को देख रेक नहीं कर पाते या आपके बाद से तना time नहीं है कि proper nourishment लें तो आपकी उस nourishment लेने की duty को भी ये product पूरा करता है ये सोचिए वो aloe vera कितने सारे काम कर रहा है उसके बाद अग मैं अपने पुराने वीडियो में बता चुका हूँ आप चाहे हमारा toothpaste का वीडियो देखिए आप चाहे हमारा डियो का वीडियो देखिए चाहे किसी भी product के बारे में आप एक बार पढ़के देखिए उसके बारे में research करके देखिए इन वीडियो को देखिए इन वीडियो देख्वार्ट करके देखिए use करने के बाद मैं गियंट ले सकताहूं कि आप इन प्रोडक्स के दिवाने हो जाएंगे आपको यह प्रोडक्स बहुत अच्छा लगने लगेगा और उसके बाद फिर प्रोड्क्स की पर नहीं जाएंगे आप करो हमारे जैँगे अगर अगर आप बात करते हैं एक toothpaste की तो एक toothpaste पे इंसान पूरे साल लगबग 2.000 रुपे का खर्चा करता है लेकिन अगर मैं बात करूँ हमारे इसकी डियो की तो हमारा डियो लगबग लगबग 1.2 साल अराम से चल जाता है और इसकी जो कीमत परती है आपको 4.500 रुपे कहां आप पूरे साल में 24.500 रुपे कर्च कर रहे थे और कहां आपने 4.500 रुपे कर्चे तो सस्ता पड़ा ना उसी तरह हमारा जो टूथपेस है वो लगबग 200 से 200 ब्रशिंग्स दे रहता है अगर एक परसन यूज़ कर रहा है तो ठीक है यानि वो लगबग 8-10 महीने चल रहा है त तो आपका टूथपेस कितने दिन चलता है उसके बाद मार्केट में जितने भी आप देख रहे हैं प्रॉडक्स वो केमिकल से तैयार किये गए हैं उनके साइड इफेक्ट भी हैं लेकिन फॉरेवर किसी भी प्रकार की आपको चेताव नहीं है कि इन प्रॉडक्स को आपने बालों पर नहीं लगा सकते हैं लेकिन अगर आप फॉरेवर के साबून की बात करें तो फॉरेवर का साबून आप अपने बालों पर भी लगा सकते हैं उसको मल्टीपल जगे आप यूज़ कर सकते हैं गमोरियों के लिए आपको प्रिकली हीट पॉडर से यूज़ करने प बाद ये मैंने ही बोल रहा है आप खुद ही बोलेंगे कि यार सच में इन प्रोडक्स में बड़ी जान है ये प्रोडक्स काम करते हैं तो फिलहाल अपने प्रोडक्स से बारे में जितना ही बताऊंगा नेक्स वीडियो में मैं आपको कुछ बहुत अच्छी इंफर्मिशन फिर से शेयर करता हूँ मेरी बाद सुनने के लिए बहुत बद्धन्यवाद नेक्स टाइम फिर से मिलते हैं बाई